नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। आज 16 नवंबर 2021 को मार्केट का सेंटीमेंट क्लियरली नेगेटिव नज़र आता है। 18,000 का लेवल भी हमें टूटता हुआ नज़र आया। 17,999.2 पे आपको क्लोजिंग दिखाई पड़ती है। 0.61% की गिरावट देखने को मिली। निफ्टी बैंक और भी ज़्यादा वीक चल रहा है, 1% से ज़्यादा गिरावट हो चुकी है। निफ्टी मिड कैप में इतनी ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिली है, 0.27% की ही गिरावट देखने को मिलती है। तो जिस प्रकार का यहाँ पर मूवमेंट देखने को मिला, क्लियरली पता चलता है कि एफ I Is ने ही ज़्यादा सेलिंग की होगी, जिसके कारण आपको लार्ज कैप स्टॉक्स में पर्टिकुलरली बैंकिंग स्टॉक में ज़्यादा गिरावट देखने को मिली, जहां पर एफ I S का निवेश भी हमें ज़्यादा दिखाई पड़ता है। एडी रेशियो के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे क्लियरली डिक्लाइन के फेवर में हमें एडी रेशियो जाता हुआ नजर आया, लेकिन जिस प्रकार की गिरावट देखने को मिली है उस प्रकार से पर्सनली मुझे लगता है कि एडवांस करने वाले आपको अच्छे खासे स्टॉक नज़र आते हैं। कॉमोडिटी के बारे में बात करें, क्रूड ऑयल 1% ऊपर है, नेचुरल गैस में 4.5% की तेज़ी है, गोल्ड हमें आधे परसेंट की तेज़ी पे दिखाई पड़ता है, सिल्वर में 0.7% की तेज़ी देखने को मिली। करेंसी मार्केट के बारे में बात करें तो ओवरऑल यहाँ पर मिक्स्ड व्यूज नज़र आते हैं। यूएसडी आईएनआर पर्टिकुलर की बात करें तो रुपये आपको स्लाइटली स्ट्रांग होता हुआ नजर आया। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो यहाँ पर ग्लोबल इंडाइसेस में पॉजिटिविटी नज़र आती है। एसजीएक्स निफ्टी हमें 18,023 पे ट्रेड करता हुआ नजर आता है। निफ्टी के इंट्राडे चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि शुरुआत में हमें स्लाइटली वीकनेस ही देखने को मिली, मार्केट नीचे आया और ओवरऑल इसका ट्रेंड आपको नीचे आता हुआ नजर आता था, लेकिन उसके बाद हमें वापस तेज़ी देखने को मिली। सवा ग्यारह के बीच में मार्केट में हमें स्ट्रेंथ लौटती हुई नजर आई, 18,100 के ऊपर निफ्टी जाता हुआ नजर आया। उसके बाद कंटिन्यूसली सेलिंग देखने को मिली है। एक बजे के बाद जब एफ I S generally बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और ऑफकोर्स डी I S भी एक्टिव हो जाते हैं, तो यहाँ पर हमें सेलिंग दिखाई पड़ती है। 25 मिनट में 100 पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट हुई, रिकवरी करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन लास्ट में फिर से गिरावट देखने को मिली और 18,000 के भी नीचे आपको निफ्टी खिसकता हुआ नजर आता है। फिलहाल यहाँ पर फेक ब्रेकआउट्स बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं। ये वाला फेक ब्रेकआउट मैंने आपको टेलीग्राम पर भी शेयर किया था। यहाँ पर आप देख पाएंगे एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला था, लेकिन आप देखिए ब्रेकआउट हुआ उसके बाद फिर से हमें मार्केट में गिरावट देखने को मिली। आवरली चार्ट पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक और जो हमें यहाँ पर फेक ब्रेकआउट देखने को मिलता है, ये थोड़ा सा आवरली चार्ट है तो ऑफकोर्स थोड़ा सा टाइम फ्रेम बड़ा हो गया है। तो यहाँ पर हमें फेक ब्रेकआउट दिखाई पड़ता है। ब्रेकआउट तो हुआ लेकिन सस्टेन बिल्कुल नहीं हो पाया, वापस उसी लेवल पर निफ्टी आपको आता हुआ नजर आता है। अब आवरली चार्ट पर आए हैं तो यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा जो कि मैंने आपको ऑलरेडी शेयर कर दी है पब्लिक Telegram Channel में। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो ट्रेंड लाइन नज़र आती है, 17,900 का लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है। अगर ये लेवल टूटता है तो हमें और भी ज़्यादा वीकनेस एक्सपेक्ट करनी चाहिए। मार्केट उसके बाद सेल ऑन राइज वाली मार्केट होती हुई नजर आएगी। न्यूट्रल से वापस हमें बियरिश होना पड़ेगा। फिलहाल मार्केट में व्यू बार बार बदलने पड़ रहे हैं। डेली चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे ओवरऑल यहाँ पर जो फिलहाल मार्केट दिखाई पड़ती है आपको कॉन्सोलिडेटिंग मार्केट ही दिखाई पड़ती है। बीच में यहाँ पर जब ब्रेकआउट देखने को मिला, ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट देखने को मिला, तो यहाँ पर हमने व्यू शिफ्ट करके न्यूट्रल से बुलिश कर दिया था, लेकिन वापस न्यूट्रल व्यू भी सही रहता हुआ नजर आता है। तो जब तक मार्केट 18,300 को क्रॉस नहीं करती है तब तक हमें न्यूट्रल ही रहना चाहिए और 17,800 के आसपास का जो जोन है जब तक वो क्रॉस नहीं होता है तब तक हमें यहाँ पर न्यूट्रल रहना चाहिए। ये जो 500 पॉइंट का जोन है यहाँ पर मार्केट आपको बहुत ज़्यादा Volatility नज़र आ सकती है। इंट्राडे में Volatility बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है। नवंबर में आपको बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन मूवमेंट देखने को मिला, कोई क्लियर ट्रेंड देखने को नहीं मिला है। इंट्राडे में भी आपको वन साइडेड मूवमेंट नज़र नहीं आता है, तो बहुत ही ज़्यादा संभल कर ट्रेड करने की ज़रूरत है। और यहाँ पर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए एक अच्छी बात यह है कि जब भी ऐसा कोई इंट्राडे का मूवमेंट होता है, इंट्राडे में मार्केट नीचे आता है, दूसरे दिन वापस ऊपर चला जाता है, ओवरऑल आप देखेंगे तो 15-20 दिनों से कोई क्लोज टू क्लोज बेसिस पे ज़्यादा मूवमेंट नहीं हुआ है। लेकिन जब इंट्राडे में कोई क्रैश होता है तो उसका जो रीज़न होता है, कौन सा स्टॉक वो क्रैश लेकर आ रहा है, वो हर बार कई बार बदल जाता है। रिलायंस में देखिए आज जो गिरावट देखने को मिली है रिलायंस में, उसी के कारण निफ्टी आपको गिरता हुआ नजर आया। तो कई बार ऐसे स्टॉक्स कंटिन्यूसली गिरते हैं, बाकी कोई स्टॉक वापस ऊपर जाता है तो निफ्टी को बैलेंस कर देता है। लेकिन वो कोई ब्लू चिप स्टॉक पर आप फोकस कर सकते हैं जो कंटिन्यूसली नीचे जा रहा है और एक अच्छे सपोर्ट पर आ जाता है। जब भी ऐसे कोई स्टॉक आएंगे तो ऑफकोर्स मैं भी आपको अपडेट करता रहूँगा। कई निफ्टी के स्टॉक्स हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं, जैसे कि एच यू एल है, टी सी एस है, H D F C bank है, कई कॉमन स्टॉक्स हैं जो कि हम बार बार डिस्कस करते आए हैं, जहां पर आप इन्वेस्टमेंट भी कर चुके होंगे। I hope अच्छे स्टॉक्स हैं, अच्छे लेवल पर मिल रहे हैं, तो ऑफकोर्स थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट वहां पर बनता है। न्यूज़ के बारे में बात करें तो मॉर्गन स्टैनली के हिसाब से सेमीकंडक्टर चिप का जो शॉर्टेज का इशू था ये अभी पीछे रहने वाला है, तो इसीलिए ऑटो स्टॉक्स आज हमें फोकस में नजर आए। भारी तेजी ऑटो स्टॉक्स में देखने को मिली। मार्केट में स्पेशली Nifty 50 लार्ज कैप में इतनी गिरावट हो रही थी, उसके बावजूद ऑटो स्टॉक्स में हमें यहाँ पर अच्छी तेजी देखने को मिली है, जो कि दर्शा रहे हैं कि हमें यहाँ पर सेक्टर रोटेशन होता हुआ नजर आता है। लोगों का फोकस ऑटो सेक्टर पर बढ़ता हुआ नजर आया। एच सी एल टेक के रिलेटेड एक न्यूज़ है। एच सी एल टेक ने मल्टी ईयर डील बैक की है फ्रॉम यूरो क्लियर ग्रुप, तो ये कंपनी के शेयर होल्डर्स के लिए अच्छी बात है। एशियन पेंट्स ने फिर से अपने प्राइसेस बढ़ा दिए हैं। इस बार फोर टू फाइव परसेंट का प्राइस हाइक देखने को मिला है, क्योंकि इनपुट कॉस्ट आपको बढ़ते हुए नजर आए हैं। कंपनी ने ऑलरेडी इस फाइनेंशियल ईयर में 19% का प्राइस हाइक कर दिया है, तो आप समझ सकते हैं कि मार्जिन्स में पहले कितना इंपैक्ट देखने को मिला होगा, उसके बाद ये प्राइस हाइक आपको देखने को मिला है।
Meghmani Organics white pigment titanium dioxide pigment pigment में एंटर होती हुई नजर आई है। एक नए पिगमेंट में एंटर हुआ है, एक नए मार्केट तो नहीं कहेंगे लेकिन एक प्रोडक्ट में एंटर होता हुआ नजर आता है। कोफोर्ज ने यूएस आईपीओ को फाइल किया है वाया एडीआर रूट। बैरिंग्स भी एशिया अपने स्टेक को सेल करने वाला है, पार्टली सेल करने वाला है, पूरा नहीं सेल करने वाला। तो ये कोफोर्ज के शेयर होल्डर्स के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव बात बनकर आती है, जिसके लिए हमें आज हमें स्टॉक में तेज़ी भी देखने को मिली। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.